अच्छा हम ये तारों की रोशनी को देख के कैसे पता लगा पाते हैं कि वो तारा किन चीजों से मिलके बना है, उस तारे का temperature क्या है, वो कितना दूर है हम से तो light या रोशनी, white light बनी होती है सारे colors से मिलके तो अगर आप किसी prism से उसे गुज़ा रहे हैं तो वो साथो colors में बढ़ जाती हो और एक continuous spectrum मिलता है लेकिन यही light अगर किसी particular element के बादलों से होती हुई गुज़रे तो हर element एक particular type of wavelength एब्जॉब करता है और release करता है यह बिल्कुल वैसी बात है जैसे आप किसी भी metal को आग में जलाएं तो हर metal अलग-अलग तरे का color देता है तो इसी तरीके से अगर आप light को पास कराएं अलग-अलग gases से तो यह gases light के उन सातों रंगों में से कुछ particular रंग absorb कर लेती है तो फिर ही जो spectrum मिलता है वो थोड़ा discrete spectrum मिलता है यह एक barcode के जैसा होता है तो हर element जो भी element से पूरा universe बना है हर element का एक particular जैसे barcode है तो अगर हम सूरज से आती हुई रोशनी हो अगर हम इस spectrograph से देखें तो हमें नजर आता है एक पूरा barcode कि सूरज की रोशनी जितने रंगों से मिलके बनी है वो जब सूरज की core से बाहर आ रही थी तो फिर जितने भी gases ने और जितनी भी elements ने उस रोशनी से जो जो चीज़े निकाल ली उसका पूरा हमें quantity मालूम है तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि सूरज में कितना hydrogen है कितना helium है कितनी अलग-अलग चीज़े हैं तारो की रोशनी की intensity या जिसे luminosity कहते हैं उससे हम तारो के distance का अंदाजा लगा सकते हैं और अगर आपको याद हो तो military में ऐसे जो नए equipment आ रहे हैं वो infrared technology का यूज करके देख सकते हैं ऐसी चीज़ों को जो visible light या नहीं देख पाते हमारी आखें नहीं देख पाते हैं क्योंकि हमारी आखें visible light of spectrum में काम करती हैं तो हम जो भी चीज़ दुनिया में देखते हैं उसके आगे भी बहुत कुछ है जो हमें नजर नहीं आता और इन चीज़ों को हम देख पाते हैं इन telescopes के मादियम से